राजस्थान की धरोहर, संस्कृती और परियतन का जिक्र हो तो ब्यावर के देवमाली गाव का नाम अब इतिहास में स्वर्णिम अक्षरों में जुड़ गया है। देवमाली गाव को हाल ही में बेस्ट टूरिस्ट विलेज के रूप में चुना गया है और यहां राजस्थान के लिए एक बड़ी उपलब्धी है। इस गाव की समरित संस्कृती, परंपराएं और प्राकृतिक सुंदरता ने इसे एक प्रमुख परियतन स्थल के रूप में पहचान दिलाई है। देव माली का पर्यटन में उभरता नाम देव नारायन मंदित देव माली का प्रमुक आकरशन देव माली गाव संस्कृती और प्रकृती का संगम बेस्ट तूरिस्ट विलेज का खिताब अंतराष्ट्रिय पहचान की ओर देव माली गाव अपनी अनूठी पहचान और सांस्कृतिक धरोहर के लिए जाना जाता है यहां स्थित भगवान देव नारायन का मंदिर विशेश रूप से दर्शनिया है जो पूरे गाव के लिए एक प्रमुख धार्मिक और एतिहासिक केंद्र है राजस्थान की लोग कथाओं और धार्मिक विश्वासों में गहरे रचे बसे भगवान देव नारायन के मंदिर में हर साल हजारों भक्त दर्शन करने आते हैं इस मंदिर के अलावा गाव की प्राकृतिक सुन्दर्ता भी पर्यटकों को आकर्शित करती है देवमाली गाव का चैन केवल इसकी सुन्दर्ता के लिए नहीं, बलकि उसकी सांस्कृतिक और पारमपरिक विरासत के लिए भी किया गया है राजस्थान की समरित संस्कृति और पारमपरिक जीवनशैली इस गाव में अब भी पूरी तरह से जीवित है यहां के निवासी आज भी अपनी परमपराओं और रिती रिवाजों को मानते हैं, जिससे यह गाव एक अध्विती अनुभव प्रदान करता है देवमाली का यह चैन राजस्थान के परियतन और सांस्कृतिक धरोहर के लिए एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है यहां गाव न केवल राजस्थान, बलकि पूरे भारत के लिए गर्व का विशय है, क्योंकि इसकी पहचान अब अंतराश्ट्रियस्तर पर हो चुकी है देवमाली की यह सफलता राजस्थान के अन्य गावों के लिए भी एक प्रेरणा का स्त्रोत बनेगी देवमाली गाव का बेस्ट टूरिस्ट विलेज के रूप में चयन होना, उसकी सांस्कृतिक, धार्मिक और प्राकृतिक धरोहर को अंतराश्ट्रियस्तर पर एक नई पहचान दिलाने में सहायक साबित होगा